अब हम भैंस और गाय का दूध, इस पर थोड़ा सा अलग से विचार करेंगे। सामान्यतया उत्तर भारत में गाय और भैंस इन दोनों के दूध का उपयोग ज़्यादा होता है। विश्व की दृष्टि से तो गाय ज़्यादा है, लेकिन उत्तर पश्चिम भारत की जहाँ तक मैं देखता हूँ, यहाँ भैंस का दूध का उपयोग बहुत ज़्यादा होता है। सब लोग पूजा करते हैं किसकी? गाय की, गौ माता है। मैंने किसी को भैंस माता कहते नहीं सुना। और दूध पीते हैं किसका? भैंस का। घी, दूध, दही, यानी जो भी दूध दूध से बने पदार्थ। ग्रास भी किसका देते हैं? गाय को देते हैं, भैंस को नहीं देते। भैंस ग्रास होना चाहिए गोग्रास की जगह। ये भैंस के साथ अन्याय है। जो लोग भैंस का दूध पीते हैं और भैंस को माता नहीं कहते, उनको विचारना चाहिए। मैं इसका पक्षधर हूं कि गाय को ही माता कहना चाहिए, भैंस को नहीं कहना चाहिए। गाय को ही ग्रास देना चाहिए पहले, भैंस को भी दो, कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि वो भी पशु है और उसका हम उपयोग करते हैं। इसके पीछे क्या कारण है? संस्कृति में गाय की इतनी बड़ी महत्ता क्यों है? क्यों उसका इतना गौरव है? क्यों श्री कृष्ण जो है उनको गोपाल, भैंस पाल क्यों नहीं कहा? क्यों भैंस चराते हुए नहीं दिखाए या उन्होंने चराई क्यों नहीं? ये विचारें आप शास्त्र की दृष्टि से। फिर आप, मुझे लगता है आप, आप इस निष्कर्ष पे पहुंचेंगे कि हमें भैंस का दूध, गाय आदि के सेवन से बचना चाहिए और गाय के ही जो पंचगव्य हैं उनका सेवन करना चाहिए, और तभी हमारा ये कथन सार्थक होगा। क्या? कि गौ माता है, गौ माता की जय। ये दो प्रकार की बातें ठीक नहीं है। जय तो गौ माता की और लाभ उठाएं भैंस से, उसको माता भी नहीं कहना, जय भी नहीं बोलना, ग्रास भी नहीं देना। उतनी चीज खिलाते पिलाते हैं, पूजा की तो बात ही नहीं। तो उस पर विचार करेंगे तो आपको ठीक लगेगा कि भाई धीरे धीरे भैंस से दूर होकर के और गाय पालें, और वो भी जो हजारों हजारों परंपराओं से, वर्ष परंपरा से जिनका वंश चला आ रहा है, जिन्हें हम देसी कहते हैं क्षेत्र की, उनका उपयोग करेंगे तो ज़्यादा गुणकारी है, ऐसा सब लोग मानते भी हैं। तो देखो क्यों गाय की जय बोली जाती है, भैंस की क्यों नहीं बोली जाती, और लोग क्यों उसका कर रहे हैं, अपने आप सामने आ जाएगा। कहते हैं माहिष्यम गव्यात स्निग्धम शुक्र करम गुरु निद्राकरम अभिसंधि क्षुत्रा आधिक्य हरम। कहते हैं कि जो भैंस है, ये सारे आचार्यों का मैंने नहीं लिया, और आचार्यों में भी आया और हम देखते भी हैं, फिर मैं भूल जाऊंगा, पहले बता दूं कि भैंस का जो दूध है, घी है, वो मधुर ज़्यादा होता है। वो क्या ज़्यादा होता है? मधुर ज़्यादा होता है, मिठास ज़्यादा होता है। गाय का जो दूध है उसके अंदर भैंस की अपेक्षा मधुरता कम होती है। तो कुछ लोग आपको कहते मिल जाएंगे, मैं देखता हूँ बहुत, जी सर हमें तो अच्छा नहीं लगता, हमें तो गाय का अच्छा नहीं लगता, भैंस का अच्छा लगता है। क्यों? कि उसमें मधुर रस, स्निग्धता, चिकनाई है। बड़ा कारण है मधुर रस। गाय का रस दूध मधुर तो है, लेकिन उसमें हल्का सा कषाय है, हल्का सा कषाय है। बकरी में तो काफ़ी कषाय है, इसलिए बकरी का दूध नहीं लेते। उसका प्रसंग आएगा जब बताऊंगा। बकरी तो दूध क्या है, उसका तो औषधि है। तो गव्यम अच्छा लिखा है, ओ मेरे यहाँ इससे छूट गया। माहिष्यम मधुरम सबसे पहले लिखा, भैंस का दूध मधुरम, सब यदि कहूं तो मधुर तरम कहूं, कहना चाहिए। मधुर तरम का मतलब क्या हुआ? अन्यों की अपेक्षा मधुर है, ये मैं अपनी तरफ से जोड़ रहा हूं। तो भैंस का दूध क्या है? गव्यात मधुरम, गाय के दूध से मधुर है। मतलब क्या हुआ? मधुर तरम है। यानी गाय और बकरी, भेड़, ऊंट, इनका प्रयोग ज़्यादा करते हैं, याक का भी करते हैं भारत में, है ना, वो छोड़ दीजिए, लेकिन ये चार तो खूब करते हैं, हैं जी। और गाय और भैंस का सबसे ज़्यादा। तो इसलिए लिखते हैं कि गव्यात, गाय के दूध से भैंस का दूध मधुरम मधुर होता है, अर्थात मधुरतर होता है। दुग्धेशु मधुरतरम, ये कह दीजिए। जितने दूध हैं उनमें गाय का, भैंस का जो दूध है वो और अधिक मीठा होता है। और क्या होता है उसमें? स्निग्धम, गाय की अपेक्षा, गव्यात लिख दिया, अब गाय की अपेक्षा मधुर भी होता है भैंस का। स्निग्धतम, उसमें स्निग्ध चिकनाई भी ज़्यादा होती है। आप देखो किसान लोग, हमने तो देखे ना, भैंस ज़्यादा रखते हैं, क्यों? कि जी फैट ज़्यादा होती, घी ज़्यादा होता है, जी परिवार को घी चाहिए होता है, इसलिए रखते हैं।
तो स्निग्ध होता है। अब स्नेह होगा और मधुर रस होगा तो मधुर रस और चिकनाई कफ की वृद्धि करते हैं। किसकी वृद्धि करते हैं? कफ की। कफ समझते हैं ना? कफ धातु की बात कर रहा हूं मैं, बलगम की बात नहीं कर रहा। कफ का मतलब क्या हुआ? तरलता, स्निग्धता, जो शरीर में स्नेह, चिकनाई को, तरलता को, मांस मेद आदि जो है उनको खूब वृद्धि करता है, उसको क्या कहते हैं? कफ कहते हैं। तो भैंस का जो दूध है गाय से स्निग्ध है, गाय से मधुर है, इसलिए क्या है? शुक्र कर्म। सातवीं जो धातु है, शुक्र है, वीर्य है, स्त्री और पुरुषों का सातवीं धातु, उसको बढ़ाने वाला कौन? भैंस का दूध गाय की अपेक्षा ज्यादा सातवीं धातु को बढ़ाता है। मतलब क्या हुआ कि स्नेह और मधुर है, चिकनाई और मधुर रस है, तो क्या होगा? रस अच्छा बनेगा, रक्त अच्छा बनेगा, मांस खूब बनेगा, मेद चर्बी खूब बनेगी, फिर अस्थि हड्डी भी मजबूत होंगी चिकनी, उसके अंदर उनके ऊपर अंदर घुसी हुई मज्जा, और फिर शुक्र भी खूब होगा। तो ये शुक्र गुरु लेकिन भारी है, तो भारी तो होगा ही जब उसमें चिकनाई है, जब उसके अंदर स्नेह है। आप दूध है, एक तो सीधा दूध पियो और एक दूध में मीठा डाल के पियो, दोनों एक समय में हजम नहीं होंगे। मीठा डालने के बाद भारी हो जाएगा दूध। आगे बात समझ में? क्यों? मधुर रस कफ को पैदा करता है और कफ कारी चीज देर से पचती, तो गुरु भारी है पचने में। और क्या है? निद्राकरम। सामान्यतया भारतीय संस्कृति के पुजारी, गौओं के भक्त, नियम सदाचार वाले लोग, धार्मिक परोपकारी, ऐसे लोग क्या मिलेंगे? अरे भैंस का दूध नहीं खाना, अरे भैंस तो आलसी होती है, अरे इसका कटरा देखो कैसे पड़ा रहता है, सोता रहता है, और गाय का बछड़ा देखो जन्म लेकर के कुछ क्षण के बाद ही कैसे दौड़ने और भागने लगता है। ऐसा उदाहरण देते हैं। अरे तुम भी कटरे जैसे बन जाओगे, भैंस का दूध नहीं पिया करते, गाय का पिया करो। ऐसे बड़े बूढ़े हमारे घरों में आए हुए अतिथि लोग, धार्मिक साधु महात्मा जितेंद्रिय विद्वान, ऐसे हमें शिक्षा देते हैं। बच्चों को कहेंगे ये नहीं करना बेटे, ऐसे नहीं करना। तो क्यों कहें कि निद्रा करम, भैंस का जो दूध है वो निद्रा को बढ़ाने वाला है। अनिद्राणाम हितकरम, एक आचार्य ने लिखा है, जिनको आजकल ये रोग बहुत ज़्यादा है कि जिनको नींद नहीं आती, बहुत लोग हैं ना जिनको नींद नहीं आती, कम आती है, जीवन शैली, तनाव, शरीर के अंदर विकार, तो जीवन शैली में आ गई सारी चीज़ें, उसके कारण लोगों को नींद नहीं आती। तो उसके लिए आयुर्वेद में लिखा हुआ है अनिद्राणाम हितकरम, जिनको निद्रा नहीं आती उनके लिए हितकारी है। इस तरह सारी बुराइयां ऐसा नहीं है।
भैंस का जो दूध है, जिनको नींद नहीं आती है उनके लिए हितकारी ऐसा लिख दिया। यहाँ क्या लिखा है? निद्राकरम। आगे बात समझ में? जो विद्यार्थी हैं, समय से उठना है, दस बजे सोना है, चार बजे उठना है, उनको क्या करना है? ये नहीं लेना चाहिए। आलस्य आएगा पढ़ने में, समय ज़्यादा नींद आएगी। लेकिन जिनको नहीं आती वो लेंगे। अभिसंधि, ये सबसे बड़ा दोष है इसका। सबसे बड़ा दोष है किसका? इस दूध का। अभिसंधि किसे कहते हैं? अभिसंधि उस पदार्थ को, जैसे दही है वो अभिसंधि कहलाता है। जो रस वाहिनियां, रक्त वाहिनियां हैं, जितने भी हमारे अंदर श्राव हैं, स्रवित हो रहे हैं, उनको रोकता है। जैसे नाली होती है किचन की, विशेषकर रसोई की, उसमें से जूठे बर्तन धोए अन्न आदि जाता रहता है, तो वहाँ क्या होता है, रुक जाती है वो, उसके अंदर लिबलिबापना आ जाता है, तो बार बार उसको साफ करना पड़ता है। तो अभिसंधि उस पदार्थ को कहते हैं, रसवाहिनियाँ, रक्तवाहिनियाँ, रसवाहिनियाँ जितनी भी हैं उन सब में प्रवाह ठीक होना चाहिए शरीर के अंदर, वहाँ ये रुकावट डालता है, लुबलुबा चिपचिपापन पैदा करता है। जैसे नाली में पॉलीथीन फलाना ये वो पेशाब करते हैं कि नहीं, काई लग जाती है, यानी ये काई पैदा करता है शरीर के अंदर। आगे बात समझ में? उससे क्या होगा फिर? शरीर की शुद्धि होनी चाहिए, समय से शुद्धि नहीं होगी। कौन? विजातीय द्रव्य जो बाहर जाने चाहिए वो नहीं जाएंगे। जो अलग अलग स्थान, बाल में कौन सा तत्व, आंख में कौन सा तत्व, नाखून में कौन सा तत्व, भोजन से जाएंगे कि नहीं? अलग अलग वो कैसे जाएंगे फिर, वहाँ कैसे पहुँचेंगे? रस रक्त आदि ये सारे तो पहुँचाएंगे आगे, वो पहुँचने नहीं देगा, इससे विकृतियाँ आएंगी, बीमारियाँ बढ़ेंगी। तो ये क्या है? अभिसंधि है। अभिसंधि समझ गए? शरीर की चय अपचय प्रक्रिया जितनी है उस सारे के अंदर बाधा डालने वाला है। क्षुधा आधिक्य हरम, जिसको बहुत ज्यादा भूख लगती है उसको ये खाना चाहिए। क्यों? भारी है, मीठा है, चिकनाई है, अभिसंधि है, गुरु है, खूब हजम हो जाएगा। तो जिनको भूख ज्यादा लगती है उनकी भूख को कम कर देता है। कहते ये बहुत खाता है, बहुत हो होता है, कईयों को भस्मक रोग भी कहते हैं, वो तो अलग ही चीज़ है खैर, लेकिन जिनको भूख ज़्यादा लगती है उनकी भूख को कम करेगा, नियंत्रित करेगा। और दूसरी तरफ अर्थ, जिनको भूख कम लगती है उनको नहीं लेना चाहिए, उनकी भूख को मार देगा। बहुत से लोग हैं ना, क्या करें जी भूख नहीं लगती है, क्या करें जी ऐसा हो रहा है जी ऐसा हो रहा है। बहुत लोग मिलेंगे, ज़्यादातर लोग ऐसे ही हैं, शारीरिक श्रम तो कर नहीं रहे और कुछ कर नहीं रहे, सारे दिन खाना ही खाना। तो उन लोगों को नहीं लेना चाहिए। क्यों? उनकी भूख जो पाचन शक्ति है, कहते हैं उनको कम कर देगा। हिमम शीतल है, शीतल है, इसलिए भैंस के दूध से जोड़ों के दर्द, चर्बी वगैरह खूब बढ़ेगी और उसे विकार ज़्यादा आएँगे। क्यों? भूख भी नहीं लगेगी, शीतल है ये। जोड़ों के दर्द क्यों बढ़ेंगे? अभिसंधि है, रस रक्त का प्रवाह ठीक नहीं होगा तो वहाँ क्या है, जड़ता आ जाएगी। और शीतल है इसलिए भी क्या होगा, वायु का रोग बढ़ेगा। वायु का रोग गर्म चीज़ों से दूर होता है और शीतल चीज़ों से बढ़ता है। और अभिसंधि होने से वायु का रोग क्यों बढ़ेगा? क्योंकि ढंग से शरीर के अंदर जो क्रियाकलाप होने चाहिए, धातुएँ जानी आनी चाहिए, अपशिष्ट बाहर जाना चाहिए, जो वहाँ प्राप्त करने योग्य चीज़ें उचित समय पे पहुँचनी चाहिए, नहीं होती, तो उससे वो सारी जड़ता आ जाती है, मोटापन, ये सारा रोग बढ़ते जाते। ये ऐसा है। अब <clears throat> देखो, अब दोनों की तुलना करते हैं, गाय और भैंस की। गाय का जो दूध था उसमें क्या बताया था? ओज कर्म, ओज के दस गुण बताए थे गाय का, शुरू में बताया था जब। ये दस गुण इसमें बिल्कुल नहीं होते। अर्थात भैंस का दूध और दूध से बने पदार्थ खाने वाला व्यक्ति ओजस्वी नहीं हो सकता। श्री कृष्ण महाराज इसलिए नीतिमान थे। कैसे कैसे पहलवानों को जो उनको मारने के लिए बुलाए थे, नहीं बख्शा। दूत बन के गए हस्तिनापुर, बंदी बनाने लगे थे। बोलो, दबे नहीं दबे? वो तो कहते हैं ना विराट रूप बन गए, तो चलो लोगों को समझाने के लिए विराट रूप का मतलब क्या हुआ? इतना तेज, इतना ओज, इतना आत्मविश्वास कि उनके तेज के सामने हतप्रभ हो गए वो, ऐसे डर से गए। उसको गीता में कह दिया ये तो चलो वो तो अलग विषय है, ठीक है कि नहीं? तो ये चीज है, ओज इस गुण का नाम है। तो ये दस गुण भैंस में नहीं होते। गाय का जो दूध है उसमें स्फूर्ति होती है। बल तो भैंस वाले से मिलेगा अधिक, गाय वाले से कम मिलेगा, लेकिन उस बल का क्या लाभ है जो समय पर काम न आए? यदि स्फूर्ति नहीं है, आप में ओज नहीं है, तो फिर आलस्य में ही पड़े हो। तो भैंस के दूध में बल तो है, लेकिन क्या बताया था, अभिसंधि है, गुरु है, हिम है, तो ऐसा व्यक्ति मंद सा, आलसी सा, ऐसा सा देख लेंगे कर लेंगे, ऐसे में पड़ा रहेगा। और गाय वाला कैसी भी विकट परिस्थिति आ जाए, जितनी शक्ति सामर्थ्य है उससे ज्यादा करके दिखाएगा, और दूसरे को लगेगा पता नहीं ये तो कैसा है, क्यों? ओज है उसके अंदर, उत्साह है। तो ये स्फूर्ति है।
फिर प्रसंग आएगा तो मैं बता दूँगा, बकरी जो है वो देखा करो एक पहाड़ से दूसरे पे, एक पेड़ से दूसरे पे कैसे कूदती है। तो गाय के दूध में क्या गुण है? भैंस की तरह तो ताकत देने वाला और बकरी की तरह स्फूर्ति देने वाला गुण है। और गाय और भैंस में क्या अंतर, ना बकरी में क्या अंतर हो गया? बकरी का दूध स्फूर्ति तो देता है, लघुता तो देता है, लेकिन बल देने की उसमें सामर्थ्य नहीं है, बल देने की सामर्थ्य नहीं है। तो ये इनमें अंतर है। <clears throat> अब वात पित्त कफ की दृष्टि से तो भैंस का दूध और दूध से बने पदार्थ किसको नहीं लेने चाहिए? कफ का जिसका शरीर है। हमारे शरीरों की प्रकृति से मैंने बताया था, मेरा जो शरीर है वात प्रकृति का, यानी रुक्षता ज़्यादा है, किसी का पित्त प्रकृति का, किसी का कफ प्रकृति का। तो जो वात और पित्त प्रकृति के हैं, वात यानी जिनके शरीर में रुक्षता है, उनको भैंस का लेंगे तो लाभ होगा। क्यों? स्नेह ज़्यादा है, चिकनाई ज़्यादा है, तो उससे लाभ होगा उसको। और पित्त वाले को क्या होगा? चिकनाई ज़्यादा होगी, शीतल है तो उसकी जो पित्त है, गर्मी है, बार बार क्रोध आता है, उत्तेजना आती है, वो कम होगी। और घी जो है, स्नेह जो चिकनाई है, किसके अंदर? दूध के अंदर, वो चिकनाई पित्त का शमन करती है। जो घृत है, मक्खन में भी जो चिकनाई है, जिसे हम घृत कहते हैं, पित्त को शांत करने वाले दुनिया में जितने भी पदार्थ हैं उनमें घी सबसे उत्तम। तो जो पित्त प्रकृति के हैं उनको भी ये लाभदायक इस रूप में होगा। और जो बॉडी बिल्डिंग करते हैं, शरीर दिखाना चाहते हैं, ऐसा ऐसा हो, वो इसका सेवन करें। क्यों? खूब शरीर में कफ मांस को पैदा करेगा। और जो सूखे शरीर वाले हैं उनको अच्छा है कि उनके शरीर में कुछ नहीं है तो भाई मेरे शरीर में थोड़ा कुछ हो जाए, कुर्सी पे बैठे हैं, पक्की जगह बैठ गए तो चुभती है, शरीर का जो मांस भाग है वहाँ मांस है ही नहीं, तो उनको भी इसका सेवन कर लेना चाहिए। तो आगे वाले में हम बकरी का जो दूध है, मैंने चर्चा भी की थी, वो औषध स्वरूप है। किन किन रोगों में उसका काम आता है, जैसे डेंगू में आप देखा करो, कुछ साल पहले दो हज़ार रुपये किलो बिक गया था एनडीआरआई में, बकरी मिली नहीं कहीं। ये क्यों है ये? और भी बहुत से रोग हैं जिनमें बकरी का दूध काम आता है, और बकरी का दूध किस किस अवस्था में क्या क्या उसमें गुण है, इस पर अगले व्याख्यान में चर्चा करेंगे।